मेरे प्यारे परिवार जनों, जब हम अपनी आँखों के सामरे ऐसा इतिहास बनते हुए देखते हैं, तो जीवन धन्य हो जाता है। ऐसी ऐतिहासी घटनाएं राष्ट जीवन की चिरन जीव चेतना बन जाती है। ये पल आव विश्मनिय है, ये च्छा अभुपुर्व है, ये च्छा विच्सीद भारत के संखनात का है, ये च्छा नए भारत के जैगोश का है, ये च्छा मुस्किलों के महा सागर को पार करने का है, ये च्छा जीत के चंदरपथ पर चलने का है, ये च्छा एक सो चालीस करोड धरकनों के सामर्थ का है, ये च्छा भारत में नई उर्जा, नया विश्वास, नई चेतना का है, ये च्छा भारत के उदयमान, भाग्य के अहवान का है, अमर्थ काल की प्रथम प्रभा में सभल ताकि ये अमर्थ भर्षा हुई है, हमने धर्ती पर संकल पर लिया और चांद पर उसे साकार किया, और हमारे वेज्ञानिक साथियों ने भी कहा, इंडिया इस नाव अन दे मून, आज हम अंतरिक्ष में मैं भारत की नई उडान के साच्छी बने हैं, साथियों मैं समय ब्रिच समीट में हिस्सा लेने के लिए दक्षिन आफरीका में हूँ, लेकिन हर देश वाची की तरह मेरा मन चंद्रयान महाभियान पर भी लगा हुआ था, नया इतिहास बनते ही, हर भारतिय जश्न में डूब गया है, हर गर्में उत्साव शुरू हो गया है, रदे से मैं भी अपने देश वाच्चों के साथ, अपने परिवार जनों के साथ, इस उमंग और उल्ला से जुड़ा हुआ हूँ, मैं टीम चंद्रियान को, इस्रो को, और देश के सभी वैज्यानिकों को, जी जान से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, जिनों ने इस पल के लिए वर्षों तक इतना परिश्न किया है, उच्छा, उमंग, आनंद और भावुक्ता से भरे इस अद्भुत पल के लिए, मैं एक सो चालीस करोर देश वाचियों को भी कोटी-कोटी बढ़ाईया देता हूँ, मेरे परिवार जनों, हमारे वज्ञानिकों के परिश्रम और प्रतिभा से भारत चंद्रमा के उस दक्षिनी द्रू पर पहुंचा है, जहां आज तक, दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुंच सका, अब आज के बाद से, चांद से जुड़े, मिठक बदल जाएंगे, कथानक भी बदल जाएंगे, और नई पिड़ी के लिए, कहावतें भी बदल जाएगी, भारत में तो हम, हम सभी लोग, धर्टी को मा कहते हैं, और चांद को मामा बुलाते हैं, कभी कहा जाता था, चंदा मामा बहुत दूर के हैं, चंदा मामा बहुत दूर के हैं, अब एक दिन वो भी आएगा, जब बच्चे कहां करेंगे, चंदा मामा बास एक तूर के हैं, Wealth Harania Channel, Friends, on this joyous occasion, I would like to address all the people of the world, the people of every country and region, India's successful moon mission is not just India's alone. This is a year in which the world is witnessing India's G20 presidency. Our approach of one earth, one family, one future is resonating across the globe. This human-centric approach that we present, and that we represent, has been welcomed universally. Our moon mission is also based on the same human-centric approach. Therefore, this success belongs to all of humanity, and it will help moon missions by other countries in the future. I am confident that all countries in the world, including those from the global south, are capable of achieving such feats. We can all aspire for the moon and beyond. मेरे परिवार जनों, चंद्रयान महाभियान के युपलब्दी, भारत की उडान को चंद्रमा की कच्छाओं से आगे जाएगी. हम हमारे सौर मंदल की सीमाओं का सामर्थ परखेंगे, और मानव के लिए ब्रह्मान की अनेक संभावनाओं को साकार करने के लिए भी जरूर काम करेंगे. हमने बविश्य के लिए कई बड़े और महत्वा कांग्शी लक्षत ताय किये हैं। जन्द ही सूर्य के विश्त्रित अध्यन के लिए इसरो आदित्य एलवन मिशन लॉंच करने जा रहा है। इसके बाद शुक्र भी इसरो के लक्षों में से एक है। गगन यान के जरिये देश अपने पहले यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन के लिए भी पूरी तयारी के साथ जुटा है। भारत बार बार ये साबित कर रहा है कि सका इस नौर्ड लिमेट। साथियों साइन्स और टेकनलोजी देश के उजवल भविश्य का आधार है। इसलिए आज के इस दिन को देश हमेशा हमेशा के लिए याद रखेगा। ये दिन हम सभी को एक उजवल भविश्य की और बढ़ने के लिए प्रेरित करेगा। ये दिन हमें अपने संकल्पों की सिद्धी का रास्ता दिखाएगा। ये दिन इस बात का प्रतीग है कि हार से सबग लेकर जीत कैसे हासिल की जाती है। एक बार फिर देश के सभी वज्ञानिकों को बहुत बहुत बढ़ाई और भविश्य के इंबिशन के लिए धेरो शुब कामनाएं। बहुत बहुत धनिलाएं।